नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। पिछले कई महीनों से Smart Meter को लेकर हम और बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी चर्चा करते हैं, आप उस चर्चा को देखते हैं, समझते हैं। लेकिन अब आपके लिए खुशखबरी है, बिहार के तमाम जितने बिजली उपभोक्ता हैं उनके लिए सरकार ने क्या नया सोचा है आने वाले नए साल में 2025 में, जो कि चुनावी साल भी है, उसमें क्या सच में बिजली की दर कम हो जाएगी, क्या बिजली बिल अब कम आएगा, Smart Meter लगाने की ओर जोर दिया जाएगा। अरुण पांडे जी है, अखबारों में भी हम देख रहे थे खबर छपी हुई है काफ़ी विस्तार से कि 25 पैसे प्रति यूनिट बिजली का दर घटाया जाएगा। लोग तो चाहते हैं कि बढ़े और विभाग भी चाहता है और जो कंपनियां हैं वो भी चाहती हैं, लेकिन अब तो सरकार घटाने के लिए कर रही है 2025 के साल में।
नहीं देखा, ये चुनाव साल है तो रेवड़ियाँ बटेंगी ना।
एकदम तय है।
देखिए, नहीं बांटिएगा रेवड़ी तो फिर कहाँ से रिजल्ट मिलेगा। आजकल तो रेवड़ी बांट के चुनावी वैतरणी पार करना अब ये भी एक सियासत हो गई है।
हम्म, हम्म,
अभी मैया सम्मान योजना, बहना सम्मान योजना, लाडली बहना, ये सब करके तो देखे नहीं किस तरह से वोट इन कैश हुआ है।
हम्म, हम्म,
बिहार में जो स्मार्ट prepaid meter लगाने की नीतीश कुमार ने ठानी कि हम पूरे बिहार में लगा के बिहार पहला राज्य बनेंगे, तो रिकॉर्ड बनाने के लिए भी तो इनकी एक चाहत रहती है ना कि हर कुछ बिहार ने ही अगुवाई की है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ले आए स्मार्ट prepaid meter कि भाई चलो इसको लगाओ, अभियान शुरू किए। अभी तक जो 29 नवंबर तक की जो खबर थी, जिस दिन ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने समीक्षा बैठक की थी, तो छप्पन हज़ार घरों में Smart Meter लग चुका है। और अभी 30 नवंबर तक, बीते 30 नवंबर तक था कि बिहार के सभी कार्यालयों में, सरकारी कार्यालयों में ये स्मार्ट prepaid meter लगा देना है।
हम्म,
लेकिन लक्ष्य से अभी दूर है। अब देखिए, सरकारी कार्यालय में भी स्मार्ट prepaid meter कहाँ लक्ष्य पूरा हुआ?
हम्म, हम्म,
67% ऑफिसेज में ही कोई बासठ तिरसठ हज़ार गवर्नमेंट ऑफिसेज है बिहार में, उसमें स्कूल सहित जोड़ कर मैं कह रहा हूँ, और इस सब जगह लगना था।
हम्म, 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 हम्म,
<coughs> तो बासठ पैंसठ हज़ार जो गवर्नमेंट ऑफिस है वहाँ भी नहीं लग पाया। ये अभी लेटेस्ट जो परसों तरसों समीक्षा बैठक हुई, ऊर्जा विभाग के सचिव पंकज पाल ने समीक्षा की।
हम्म, हम्म,
मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि अभी तो आपने कुछ लोक लुभावन योजनाओं की घोषणा कर दी कि सरकार ये विचार कर रही है कि 300 यूनिट तो बिजली खपत पर हम उनतीस रुपये बावन पैसे की छूट देगी सरकार।
हम्म।
अभी जो है वो तीन परसेंट की छूट दी जा रही है। और इस समेकित रूप से इसको आप करेंगे तो ये छूट थोड़ी ज़्यादा होगी।
लेकिन सर, अब 25 पैसे अगर हम प्रति यूनिट की अगर हम बात करें तो, तो फिर 300 यूनिट में वो हो जाएगा पचहत्तर रुपया, पचहत्तर रुपया कम हो जाएगा।
हाँ। हाँ, तो वही ना, तो अभी ये कहाँ अभी भी हुआ है?
ये अभी विचाराधीन न है। देखिए, कोई बिजली कंपनियां जो हैं वो इसको नियामक आयोग, जो विद्युत नियामक आयोग बना है, उसको ही रेट दिया जाएगा। रेट बीच में यूं ही यदि घटा घटाते रहेंगे ही तो फिर टैरिफ बढ़ाने के लिए कि हमारा ये टैरिफ जो अभी हम सप्लाई कर रहे हैं, बिजली घाटे का सौदा हुआ है, हर साल तो विद्युत कंपनियां टैरिफ बढ़ाने का प्रस्ताव देती हैं, लेकिन समग्रता में सुनवाई करके दोनों पक्ष का, और इसके बाद विद्युत नियामक बोर्ड जो है वो परमिशन देता है। तो अभी चालू वित्तीय वर्ष में तो कटौती हुई थी, सच पूछिए रेट घटाया गया था। अब इस बीच में आ गया prepaid meter. अब इसका जो विरोध हो रहा है, जो आज भी ये भ्रांति दूर नहीं हुई है, लोगों के खुद के अनुभव कह रहे हैं कि लोग मान रहे हैं कि भाई ये जो जब से ये स्मार्ट prepaid meter लगा है तो हमको बिजली ज़्यादा बिल आ रहा है। यही ना है शिकायत जिसके चलते हैं वही कह रहे हैं।
रिचार्ज कराते हैं तो जल्दी खत्म हो जाता है।
रिचार्ज कराते हैं तो बिजली की खपत होगी तो रिचार्ज तो सरकार ने कहा कि नहीं, देखिए ये जो हम स्मार्ट prepaid meter लगाए हैं इसकी पूरी खूबी है, खासियत है, उपभोक्ताओं के हित में है। और सबसे बड़ी बात तो अब बिजली कंपनी का कोई उधार बकाया नहीं न रहेगा। अब तो जिस तरह से आप ये आप फ़ोन यूज करते हैं, मोबाइल फ़ोन, उसी तरह से पहले पैसा लगाइए, अतः बिजली की खपत कीजिए, जो बीच में तुरंत बिजली अधिक खपत होगी तो स्वाभाविक मीटर भी अधिक उठेगा, चलेगा। यही ना है। तो लोगों को लग रहा है कि भाई कैसा सिस्टम लागू कर दिया। हम महीने भर की योजना बनाते थे, चार सौ, पाँच सौ, सात सौ, हज़ार, बारह सौ, इस तरह से बिल आता था और आदमी उस हिसाब से जमा करते थे। अभी तो मालूम ही नहीं है कि कब बिजली के मीटर में शून्य हो जाएगा और हमको तुरंत जाना। देखिए, ये सात सामान्य परिवार उनसठ लाख यहाँ बीपीएल परिवार के पास है लोग, दो करोड़ से अधिक। अभी मैं लेटेस्ट आंकड़ा देख रहा था कि कोई दो सवा दो करोड़, ढाई करोड़, ढाई करोड़ से अधिक विद्युत उपभोक्ता हैं, उसमें लगभग साठ लाख है बीपीएल परिवार। उस उनके भी सारे घर में दस लाख घरों में अभी लगा है वहाँ भी। तो ये विरोध हो रहा है, ये विरोध का कारण अब सरकार इसके खिलाफ जनमत बनाने के लिए मार्ग कितनी समीक्षा बैठक अक्सर हो रही है स्मार्ट prepaid meter पर। कंपनियों पर दबाव है, जिन चार पांच कंपनियों ने ठेका लिया है कि भाई ये Smart Meter, उस पर दबाव है सरकार का कि आप जल्दी लगाइए। ऊर्जा मंत्री ने एक और बात कही थी, जो सब कंपनी लगा रही कि देखिए हमको भारतीय मानक ब्यूरो से जो मीटर बिल्कुल अप्रूव है उसी मार्का का मीटर लगना चाहिए। और तो और लोगों का विश्वास जीतने के लिए हुआ कि नहीं, पुराना मीटर जो था Smart Meter अब दोनों लगा के दिखा, लगाए रखिए और लगा के उपभोक्ताओं को समझाइए कि भाई देखिए ये दोनों मीटर लग रहा है, इसमें कितना बिल उठा, इसमें कितना बिल उठा। मतलब ये सब जो एक इंट्रोड्यूस कर दिया गया, जो विरोध हो रहा है इसका, और अब सियासी मुद्दा हो गया है। देखिए चुनाव का साल है, हर कोई मीटिंग में हर जगह ये अब इसका स्मार्ट prepaid meter का तेजस्वी यादव तो किसी सभा में इसका विरोध करने से नहीं चूकते हैं और वो कहते हैं ये नीतीश गवर्नमेंट आपको दर्द दे रही है Smart Meter लूट रही है आपको, हम तो आएंगे पावर में तो 200 यूनिट फ्री देंगे, यही ना है। तो स्मार्ट prepaid meter जिस हिसाब से सियासी मुद्दा बन गया है, और जो सरकार कुछ कह रही है कि अभी आप 2000 से अधिक रुपया यदि prepaid meter में आप पहले जमा कीजिएगा तो आपको हम जो बचत खाते में जितना सूद मिलता है उसे हम दूना सूद देंगे। ये सब कुछ चल रहा है अभी। और तो एक इंटरेस्टिंग बात है, अभी भी मुख्यमंत्री विद्युत सहायता योजना के तहत जो सरकार अभी साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ अनुदान देती है, अब उपभोक्ताओं के बिल में आने लगा है कि देखिए इस महीने आपको उस योजना के तहत इतने का अनुदान मिला है। ये सब का यही prepaid meter का इफेक्ट है कि लगाए हैं, जो जन विरोध है, सियासी मुद्दा हो गया है। अब ये घर घर की कहानी ना हो गई है लोग जी। Live cities no तो इसको जो पीपुल्स पल्स है, लोगों का जो जन विरोध है, जो परेशानी बेचैनी के कारण आपने एक इशू लगातार इस पर चर्चा की है। हम व्यक्तिगत रूप से कोई फ्री बिजली देने के हम भी हिमायती नहीं हैं। बिहार में एक यूनिट बिजली के लिए कोई अपना संयंत्र नहीं है, हम बिजली खरीदते हैं और एक दिन तो रिकॉर्ड 8000 मेगावाट बिजली हम सप्लाई किए हैं। सिस्टम में सुधार हुआ है, अब बिजली ऑलमोस्ट निर्बाध मिलती है, कहीं कटती है तो अब पाँच घंटा या आठ घंटा वाला वेट करने की बात नहीं है। अब सब कुछ आपने फ्रेंचाइजी दे दिया है सप्लाई सिस्टम में, मेंटेनेंस सिस्टम में, तो कुछ इम्प्रूवमेंट है अनडाउटली। लेकिन जो आम लोगों की परेशानी हो रही है, जो इस इस prepaid Smart Meter लगाने के बाद एक सवाल उठता है कि 30 नवंबर तक यदि सभी सरकारी कार्यालयों में लगने थे तो 67 परसेंट ऑफिसेज में ही क्यों लगे? ये क्या दर्शाता है? देखिए, गवर्नमेंट ऑफिसेज में लगता था तो एक बार मीटर लगा, कई कई बार तो आपको देते करोड़ों रुपया बकाया रह जाता था सरकारी ऑफिसेज में। अब तो है कि पहले वहाँ भी लगाना है, जो सिस्टम आपने किया है।
हाँ, पहले सरकार खुद अपना रही है।
हाँ, अब हुआ
लेकिन आपको लगता है कि ये जो 25 पैसे कम कर रहे हैं, ठीक है, एक शिगुफा छोड़ा गया है, इसकी तैयारी है, ये हो जाएगा?
नहीं, सरकार तो अभी सब कुछ करना है, मैंने आपसे नहीं कहा ना रेवड़ी बांटनी है, करना तो किसके लिए करना है?
करना ही करना है।
उपभोक्ताओं से ज़्यादा अपना हित है, अपने वोट देवता की चिंता है। इसलिए कुछ ना रियायत सुविधा लेकर सरकार आ रही है। जो बात,
तो, तो फिर तब पैसा कहाँ से लाएंगे सर? पैसा अभी भी पंद्रह हज़ार करोड़ दे रहे हैं।
अरे भाई साहब, पावर में आ जाएंगे तब ना, फिर कहाँ से लाएंगे, चिंता होगी। पहले ये पावर में बने रहना नीतीश जी के लिए तो सबसे हो रहा है कि भाई ये सत्ता हमारी बनी रहे, इसके लिए पैसा कहाँ से आएगा। आज जहाँ चाहे वो दिल्ली की सरकार ने फ्री बिजली, फ्री पानी सब कुछ किया, तो पैसा कहाँ से? हम वहाँ तो वित्त विभाग रोज़ आपत्ति करता है कि भाई जो आप ला रहे हैं अभी वो सात हज़ार आठ हज़ार करोड़ का हो गया है वहाँ बर्डन, फिनेंशियल बर्डन। तो ये सवाल मत पूछिए। एक बात है ना कि अब रेवेन्यू जो टैरिफ के मद में जो बिजली हम सप्लाई करते थे, अब बकाया नहीं ना रहेगा करोड़ों अरबों का। अब तो सबको पहले आ जाना है और आप इंसेंटिव दे रहे हैं कि भैया मीटर में दो सौ दो हज़ार रुपया एडवांस दे के रखोगे ना तो तुमको इंटरेस्ट भी हम देंगे।
तब पैसा बिजली के मद में जो बिजली खपत होगी तब पैसा डूबने वाला नहीं ना है, अब तो पहले ही पैसा आ जाएगा खजाने में, आ रहा है।
हम्म।
इस सिस्टम से एक जो सिस्टम में सुधार हुआ वो ये हुआ कि अब बिजली उपभोक्ताओं बिजली का उपभोग कर लेते थे और मीटर बकाया रह जाता था। बहुत सारे लोग के यहाँ तो मीटर बदलवा लेते थे बिजली अधिकारियों की साठगांठ से। इस सिस्टम में सुधार हुआ है। देखिए फिर कहते हैं कि फ्री मत दीजिए, लेकिन एक उचित आज भी मैं देख रहा था अभी, अब जो आप ग्रामीण क्षेत्र में दे रहे हैं दो रेट है अभी, एक सीलिंग लगा हुआ है कि 100 यूनिट तक ये रेट और 100 यूनिट से ज़्यादा कीजिएगा तो दूसरा रेट। इसको भी सिंप्लीफाई करने जा रही है।
सबको एक समान रेट।
हाँ, एक समान रेट करने के लिए ये सब है विचार, लेकिन ये सब कुछ अभी तत्काल नहीं होने जा रहा है। अभी सिर्फ यही है कि तीन परसेंट की अभी छूट मिलती है कि भाई सौ रुपया आपका बिजली तीन सौ रुपया है तो तीन परसेंट के हिसाब से नौ रुपया का वो छूट हुआ। अनुदान तो वो बता रहे हैं कि देखिए अनुदान हम, हाँ अनुदान नहीं लगता आपको, नहीं हम दिए हुए रहते तो आपका टेरिफ रेट इतना रहता, आपका बिजली बिल जो अभी हम आठ सौ दे रहे हैं ये बारह सौ, अठारह सौ, पंद्रह सौ रुपया लगता।
इतना हम दे रहे हैं।
ये सरकार ये गले की फांस बन गई है। फिर मैं आपसे ये बात कहता हूँ, स्मार्ट prepaid मीटर को लेकर के जिस ढंग से सियासी मुद्दा बना हुआ आप देखे नहीं, अब इसमें तो सरकार जो है जहाँ जाकर एक तरह से कही है अब बैक भी नहीं होगी। अब छप्पन लाख घरों में तो उनतीस नवंबर तक का जो खबर है सूचना अधिकारी जो ऊर्जा मंत्री ने समीक्षा बैठक की थी कि लग चुके हैं, उसमें ग्रामीण क्षेत्र में कितना लगा, शहरी क्षेत्र में सब सामने सब आंकड़े सुलभ हैं। तो ये चुनाव के साल में मुझे लगता है कि विद्युत उपभोक्ताओं के लिए कुछ तोहफा सरकार लेकर ही आएगी। और ये आज खबर अभी आपने देखी अखबार की जो सुर्खियां हैं कि भाई 300 यूनिट पर बिजली खपत पर अप्रैल से बी उनतीस रुपये बावन पैसे की जो छूट मिलेगी, उसी चुनाव को ध्यान में रखकर अब चुनाव का साल है। देखिए कहाँ गया, कहाँ गया, अभी हो रहा था ज़मीन सर्वे, देखा आपने, डेट बढ़ गया, ये बढ़ते रहेगा अभी।
रबड़ी की शुरुआत है। डेट बढ़ गया। टीचरों की भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग रुक स्थगित हो गई।
नहीं, सब रुका भी और फिर कितना लिबरल तरीके से आ रही है। अब ऐच्छिक ट्रांसफ़र के लिए अभी सब खुला हुआ है ना, पंद्रह दिसंबर तक आवेदन लिए जा रहे हैं।
जी। दिसंबर तक।
तो ये इन सब मुद्दों पर तो हम लोग बराबर ये कह रहे हैं कि सरकार को सब सूझी है इस चुनावी साल में।
जी।
अब सब पर बैकफायर हो रहा है और अब फेस सेव के लिए अलग अलग स्टैंड जला करके कि भाई prepaid मीटर वालों को हम इतना खपत करेंगे तो इसमें छूट देंगे, ट्रांसफ़र जो है चुनाव के बाद हम जनरल ट्रांसफ़र करेंगे टीचर का, अभी तो ऐच्छिक कर रहे हैं सात कोटि वाले का, उसका भी देखा, फिर नियुक्ति का सिलसिला चालू है। तो ये चुनाव साल है, इसमें तो नीतीश गवर्नमेंट वो सब कुछ करेगी जो लोग चाहते हैं, और करना उनकी अब व्यवस्था है।
लोग चाहते हैं।
अब यही है कि लोग जो संगठन आंदोलन, क्या अभी आप देखा बीपीएससी का, हालांकि सरकार कहती रही बीपीएससी की भाई तो ये भ्रम फैलाया गया, कोई नॉर्मलाइजेशन का ना प्रस्ताव था, कोई प्रपोजल था और ना ऐसी इस सत्तरवीं जो प्रतियोगिता परीक्षा है उसमें लागू होनी थी। लेकिन भ्रम फैला, आपने देखा उस दिन कितनी लाठियां चटकी और फिर अंत में सरकार ने उस दिन बीपीएससी के हिस्ट्री में सेम डे सड़क पर आंदोलन हो रहा हो और इतना लंबा चौड़ा प्रेस नोट लेकर बीपीएससी आया कि बिल्कुल गलत, न ऐसा कोई प्रपोजल, ये सब चुनाव का ही इफेक्ट है, कोई छात्र आंदोलन नहीं हो जाए, अभी अब छात्र आंदोलन हो जाएगा। अभी बिहार तो बड़ी उर्वरा भूमि है ना, राजनीतिक आंदोलन की जेपी मूवमेंट याद कीजिए ना, आज जेपी मूवमेंट वाले लोग ही सत्ता में हैं ज़्यादा, नीतीश कुमार, लालू प्रसाद, ये लोग तो उसी मूवमेंट के पैदा रहे हैं। इसलिए कोई कोई अब आंदोलन नहीं छेड़े, इसके प्रति तो बहुत सजग न रहते हैं। इसके लिए अब किसी को पॉलिटिकल कोई विपक्ष कोई कोई मुद्दा नहीं बनाने का अवसर मिले तो सब डाइल्यूट करती है सरकार। तो नीतीश कुमार भी इस मामले में तो और होशियार न है, और राजनीतिज्ञों में जो उनको चाणक्य कहते हैं लोग, यही सब कारण से ना।
यही सब कहते हैं।
तो अभी खास करके आज आपने prepaid meter के विरोध को देख करके जो सरकार एक फिर उन लोगों के लिए कुछ सहूलियत भरी बात लेकर आ रही है और जो सोच रही है कि अभी तीन, और इस सब के पीछे कि देखिए हम prepaid meter लगाए हैं तो बिजली की खपत कम होगी, लोग इसके प्रति दुरुपयोग जो होता रहा है, अब दिन में भी कोई नहीं आप बल्ब जलाते हैं, अभी सरकार करे ना, सड़कों पर जो बल्ब लगाए गए हैं पूरे दिन जलते रहते हैं, ये सब चीज़ कोई खपत गांव वाला तो है ही। देखिए ना आपको पूरे प्रदेश में आप कहीं जो सड़कों के किनारे खासकर शहरी इलाकों में जो बल्ब लगे हैं उसमें इस इसकी भी मुकम्मल व्यवस्था है। ये बिजली का इससे तो अपव्यय है ही। अरे रात में ना बल्ब जलना चाहिए, दिन में भी बल्ब जलता रहता है। आप राजधानी पटना में ही घूम कर देख लीजिए, कई जगह आपको दिखाई देगा कि वो दिन में भी बल्ब जलता ही जा रहा है स्ट्रीट लाइट का।
ये बात सही है। चलिए, तो ये तमाम बातें हमने जानी है। अरुण पांडे जी बिहार के वरिष्ठ पत्रकार, उन्होंने खुलकर बताया है जहाँ पॉइंट्स दिखाने चाहिए, जहाँ पर गड़बड़ी है वो गड़बड़ी को भी बताई है, जहाँ रेवड़ी बांटने की बात हुई है खुलकर उन्होंने साफ साफ बताया कि चुनावी साल है तो बात तो माननी होगी। आपने सुना है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।